लोकसभा चुनाव के रण में राजस्थान की 25 सीटों पर जीत का सेहरा किसके सर बंधेगा, इसका फैसला 4 जून को मतगणना के बाद हो जाएगा। हालांकि सात चरण की मतदान प्रक्रिया पूरी होने के बाद विभिन्न एजेंसियों ने जो एग्जिट पोल के अनुमान जारी किए हैं, उनमें भारतीय जनता पार्टी के उन दावों को कहीं ना कहीं ठेस लग रही है, जिनमें यह दावा किया जा रहा था कि राजस्थान में पार्टी सभी 25 सीटों पर जीत हासिल करेगी और 25-0 की कहीं ना कहीं हैट्रिक इस बार लगाएगी। हालांकि ये जो सर्वे आए हैं, ये जो एग्जिट पोल आए हैं, इनसे कांग्रेस के नेता भी ज़्यादा इत्तेफाक नहीं रख रहे हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो एग्जिट पोल्स हैं उनमें भारतीय जनता पार्टी को करीब 23 सीट मिलने का दावा किया जा रहा है। कांग्रेस नेता कहीं ना कहीं इससे ज़्यादा सीट लाने की उम्मीद कर रहे हैं। कांग्रेस के नेता आशान्वित हैं कि पार्टी की परफॉर्मेंस देखते हुए इस बार प्रदेश में 7 से 12 सीटों पर पार्टी जीत हासिल करेगी। इस बीच प्रदेश की कई हॉट सीट ऐसी भी हैं जिनके नतीजे पर जो है पूरे देश भर की निगाहें रहने वाली है। इन सीटों में कहीं ना कहीं बाड़मेर शामिल है, नागौर शामिल है, झुंझुनू और सीकर शामिल है। इसके साथ ही बांसवाड़ा सीट भी हॉट सीट मानी जा रही है और कहीं ना कहीं कोटा सीट जो है, जहां से लोकसभा स्पीकर ओम बिरला चुनावी मैदान में है और भारतीय जनता पार्टी से कांग्रेस में गए उनके कभी साथी रहे प्रहलाद गुंजल जो है वो उन्हें कड़ी टक्कर देते हुए दिख रहे हैं। बहरहाल अब देखना यह है कि 4 जून को जब ईवीएम में दर्ज नतीजे सामने आएंगे तो किसके दावे जो है वो खरे उतरते हैं। जयपुर से ईटीवी भारत के लिए विकास व्यास।